Hi everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज के वीडियो में हम बात करेंगे Nifty 50 Value 20 Index के बारे में कि भाई ये Index है क्या और क्या हमें इसमें Invest करना चाहिए और हाँ तो इसमें Invest करने के कौन-कौन से अवेलेबल ऑप्शंस हैं। तो इन सभी बातों को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर हम बात करें कि भाई ये Nifty 50 जो Value 20 Index है इसमें कौन-कौन सी कंपनीज शामिल की जाती हैं, तो इसमें Nifty 50 की जो सबसे ज्यादा liquid जो वैल्यू वाली blue chip companies हैं जो कि NSE पे लिस्टेड है उसको इसमें शामिल किया जाता है। तो वैल्यू कंपनीज जैसा कि आप जानते हैं उसमें देखा जाता है कि जिनकी लो PE हो यानी कि प्राइस अर्निंग रेशो लो हो, price to book ratio low हो, इसके अलावा Dividend Yield है जो हाई हो, तो इन सब पैरामीटर के हिसाब से जो वैल्यू कंपनीज आती हैं Nifty 50 की उसको इस Index में शामिल किया जाता है। इसमें 20 ऐसी कंपनीज हैं जो इस Index में शामिल की जाती है। आज की डेट में आईटीसी के पास सबसे ज्यादा वेटेज है 15.41% की, फिर आपको टीसीएस दिखेगी 15.19% के साथ, उसके अलावा Infosys, HUL, HCL, Tata Steel, NTPC, Power Grid, Tech Mahindra, JSW Steel. तो ये 10 टॉप कंपनीज हैं जिनकी की सबसे ज्यादा वेटेज है इस Index में। और अगर हम सेक्टर वाइज बात करेंगे तो आईटी की कंपनी सबसे ज्यादा है 41% उनकी वेटेज है, उसके बाद एफएमसीजी 28%, फिर आपको metal, mining, power, oil gas, auto, construction और केमिकल कंपनीज दिखाई देंगी। यानी कि आपका जो पोर्टफोलियो है वो काफी अच्छे से डाइवर्सिफाई हो सकता है। और अब अगर हम बात करें कि भाई Nifty 50 Value 20 Index की कंपनीज को शामिल कैसे किया जाता है, तो अगर इसकी Re-Balancing की बात करें तो ज्यादातर जो Index है उनकी Re-Balancing हर छह महीने में होती है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा डिफरेंट जो Re-Balancing मेथड है वो फॉलो किया जाता है। इसकी जो Re-Balancing है साल में एक बार होती है, और वो कब होता है? वो होता है December में, जब फ्यूचर एंड ऑप्शन की एक्सपायरी होती है, यानी कि लास्ट थर्सडे जो December का होगा उसके बाद का जो भी पहला वर्किंग डे होता है, वो चाहे December में हो या जनवरी में हो, उस दिन से इसकी Re-Balancing की जाती है। और Re-Balancing के टाइम पे पिछले छह महीने का डेटा लिया जाता है, जिसके बेसिस पे इस Index में कंपनीज को शामिल और एक्सक्लूड किया जाता है। इसके अलावा कौन-कौन सी कंपनीज इसमें शामिल हो सकती हैं? पहले पहले तो वो Nifty 50 का पार्ट होनी चाहिए, यानी कि लार्ज कैप कंपनीज होनी चाहिए। उसके बाद चार पैरामीटर्स जो वैल्यू इन्वेस्टिंग के होते हैं, return on capital employed, PE ratio, PB ratio और Dividend Yield, इनके बेसिस पे सभी कंपनीज को रैंकिंग दी जाती है और उसके बाद जो टॉप 20 कंपनीज होती हैं उनको इस Index में शामिल किया जाता है। तो जिन कंपनीज की पी और PB रेशो कम होती है उनको बेटर रैंकिंग मिलती है। इसके अलावा Dividend Yield और Return on Capital Employed जिन कंपनीज का ज्यादा होता है उनको बेटर रैंकिंग मिलती है। और रैंकिंग में जो वेटेज होती है सबसे ज्यादा होती है Return on Capital Employed की, यानी कि जिनकी Return on Capital Employed अच्छी है उनको point four percent, point four की वेटेज दी जाती है। उसके बाद पी और PB की पॉइंट थ्री और पॉइंट टू की वेटेज होती है, Dividend Yield की पॉइंट वन, यानी कि जिस कंपनी की Return on Capital Employed अच्छी है उसके इस Index में शामिल होने के चांसेस सबसे ज्यादा होते हैं। उसके बाद PE, PB और Dividend Yield के बेसिस पे इन कंपनीज को सिलेक्ट किया जाता है। तो पहली जो 50 कंपनी आज की डेट में Nifty 50 में है उनके, उनको ये रैंकिंग दी जाती है, वेटेज इस बेसिस पे दी जाती है Return on Capital Employed, PE, PB और Dividend Yield की, और उसके बाद जो टॉप 20 कंपनीज निकल के आती हैं वो इस Index में शामिल हो जाती हैं। हालाँकि ये ध्यान रखा जाता है कि कोई भी जो इस Index में कंपनी है उसकी जो मैक्सिमम कैप है वो 15% हो, यानी कि इस Index में वेटेज मैक्सिमम 15% होनी चाहिए। हालाँकि आपने पिछले पेज में देखा होगा कि आईटीसी और टीसीएस की जो वेटेज है वो 15% से ज्यादा है। उसका रीजन ये है कि इसकी जो वेटेज है, एक तो साल में जब December में फाइनली इसमें Re-Balancing की जाती है तब इस वेटेज को चेंज किया जाता है। उसके बाद मार्च, जून, सितंबर और December का जो लास्ट ट्रेडिंग डे होता है उस दिन भी देखा जाता है कि अगर किसी कंपनी की वेटेज 15% से ज्यादा हो गई है तो उसको एडजस्ट कर दिया जाता है। लेकिन इस बीच में अगर कोई कंपनी अच्छा करती है तो उसकी वेटेज 15% से ज्यादा जा सकती है। तो आपने जो पिछले पेज पे डेटा देखा वो फरवरी एंड का डेटा था, तो उस टाइम पे आईटीसी और टीसीएस की वेटेज बढ़ गई है, लेकिन मार्च का जो लास्ट ट्रेडिंग डे होगा उस दिन इस वेटेज को एडजस्ट कर दिया जाएगा और वो दोबारा से 15% या इससे नीचे आ जाएगी। और अब अगर बात की जाए कि भाई क्या हमें इसमें Invest करना चाहिए और अगर हाँ तो इसमें कौन-कौन सी अवेलेबल ऑप्शंस हैं, तो डेफिनेटली आपको अपने पोर्टफोलियो का कुछ हिस्सा इसमें जरूर रखना चाहिए। अगर आप इसकी पास्ट की परफॉर्मेंस देखेंगे तो जब से ये Index स्टार्ट हुआ है इसने डिविडेंड को मिला करके 19.28% की टोटल रिटर्न दी है। पिछले पांच सालों में लगभग साढ़े सोलह सत्रह परसेंट की रिटर्न है, पिछले एक साल में 8% की रिटर्न है। ये सब एनुअल बेसिस पे है। इसके अलावा ईयर टू डेट यानी कि 1 जनवरी 2023 के बाद जबकि हमारे Index ने काफी खराब परफॉर्म किया है तब भी इन्होंने पॉजिटिव रिटर्न दिया है। तो ओवरऑल क्योंकि ये वैल्यू इन्वेस्टिंग के हिसाब से कंपनीज काफी अच्छी होती हैं तो इसमें डेफिनेटली आप लॉन्ग टर्म व्यू के साथ Invest कर सकते हैं। तो आपको अपने पोर्टफोलियो का अगर आप एक्टिवली अपने मार्केट को मैनेज नहीं कर पाते हैं तो ये एक बहुत ही अच्छी ऑप्शन हो सकता है आपके लिए लॉन्ग टर्म में। और आप अगर जानना चाहते हैं कि भाई इस Index की कंपनीज में कैसे Invest कर सकते हैं तो कुछ आपको ETF की ऑप्शन मिलेगी, एक म्यूचुअल फंड भी है जैसे कि ICICI Prudential NV20 ETF है। अगर आप ICICINV20 के नाम से अपने डीमैट अकाउंट में ढूंढेंगे तो आपको ये मिल जाएगा। उसी तरह से HDFC Nifty 50 Value 20 ETF है, HDFCVALUE के नाम से ढूंढेंगे तो ये भी आपको मिल जाएगा। अगर ट्रैकिंग एरर के हिसाब से देखा जाए तो इन ETF में जिसका ट्रैकिंग एरर कम होता है वो अच्छा माना जाता है, तो ICICI Prudential यहाँ पे बेटर है।
एक्सपेंस रेशो भी जिसकी कम हो वो अच्छा माना जाता है। यहाँ पे भी ICICI Prudential HDFC वाले से बेटर है और ओवरऑल एयूएम भी जिसका ज्यादा होता है, यानी कि लिक्विडिटी की ज्यादा चांसेस होते हैं अगर कल को आपको बेचना खरीदना पड़ता है सेकेंडरी मार्केट में, तो यहाँ पे भी तिरसठ करोड़ के साथ ICICI Prudential का जो NV20 ETF है वो बेटर है। तो अगर आप ETF के माध्यम से इसमें Invest करना चाहते हैं तो ICICI Prudential NV20 ETF के द्वारा कर सकते हैं। और अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है, आप एक्टिवली मार्केट में ट्रेड नहीं करते हैं, तो आप Nippon India Nifty 50 value 20 index fund के नाम से एक म्यूचुअल फंड आता है। हालांकि इसमें थोड़ी सी एक्सपेंस रेशियो ज्यादा होती है बट लिक्विडिटी काफी अच्छी होती है। दो सौ बहत्तर करोड़ रुपए इसमें ऑलरेडी इन्वेस्टेड है, तो इसमें भी आप Invest कर सकते हैं। तो जो भी माध्यम आपको सूट करता है, लेकिन मुझे लगता है कि अपने पोर्टफोलियो का खास करके ऐसे टाइम में जबकि बहुत ज्यादा अनसर्टेनिटी बनी हो, लॉन्ग टर्म के लिए आप इसमें Invest कर सकते हैं, क्योंकि कंपनीज अच्छे प्राइस पे मिल जाएंगी और लॉन्ग टर्म में वो आपको काफी अच्छी रिटर्न देंगी। और अब अगर आप कंप्लीट पोर्टफोलियो जानना चाहते हैं कि वो 20 कंपनी कौन सी हैं जो कि इस Index में शामिल हैं, तो 10 हमने पहले डिस्कस की थी, ITC, TCS, Infosys, HUL, HCL, Tata Steel, NTPC, Power Grid, Tech Mahindra और JSW स्टील। इसके अलावा जो 10 कंपनी है वो हैं ONGC, Grasim, Hindalco, Wipro, Britannia, Coal India, Bajaj Auto, UPL, Hero MotoCorp और BPCL। तो आप देख सकते हैं आपका पोर्टफोलियो बहुत ही अच्छे से डाइवर्सिफाई हो जाएगा। और जैसे जैसे अगर कोई कंपनी खराब करती है, जैसे कि अदानी वगैरह हो गई, तो वो अपने आप Nifty 50 से बाहर हो जाएंगी और उस टाइम पे आपको बेटर कंपनी इसमें मिल जाएगी। तो आप इसमें डेफिनेटली कंसीडर कीजिए कि आप शायद Invest करना चाहेंगे। हालांकि वीडियो क्लोज करने से पहले मैं हमेशा की तरह डिस्क्लेमर दूंगा कि जो भी व्यूज है वो मेरे पर्सनल हैं। अगर आप किसी भी स्टॉक या म्यूचुअल फंड में Invest करना चाहते हैं तो अपनी फर्दर रिसर्च के बेसिस पे ही कीजिए। Thanks so much for watching the video and God bless you all.